आज हम क्लास सेकंड में पढ़ेंगे मैट्स आप अपने बुक ओपन कीजिए आपको पता है ना हमने मैट्स में रवीजन वर्क स्टार्ट किया है और वीजन वर्क में हमने चैप्टर वन स्टार्ट किया था आज हम उसकी करेंगे exercise 1C compare by counting the number of digits इन दो नमसे जो नमबर बढ़ा है उस पे हमको इस तरह से sign लगाना है 134 99 तो कौन सा नमबर बढ़ा है 134 173 और 62 में से कौन सा नमबर बढ़ा है 173 और 90 और 184 में से कौन सा नमबर बढ़ा है 184 तो हम ऐसे इस पे greater than का sign लगाएंगे 9 और 64 में से 64 तो 64 की तरफ आप sign लगाओगे 58 और 163 में से 163 की तरफ आप sign लगाओगे 73 और 179 में से 179 की तरफ आप sign लगाओगे compare the digit in the 10th place अब इसमें आपको क्या करना है 10th place में digit जो है कौन सा बढ़ा है जैसे 126 और 162 तो 10 digit में 62 हुआ तो 162 नमबर बढ़ा है तो इस प्याब इसे एरो लगाओगे 157 और 169 में से 169 144 और 109 में से 144 ओके 163 में से और 173 में से 173 ग्रेटर है इस प्याब इसे sign लगाओगे इस तरह से 101 और 110 में से 110 नमबर बढ़ा है इस पे ऐसे sign लगाएंगे आप 187 और 178 में से 187 इस पे आप sign लगाएंगे ओके compare the digit in the once place, once place में कौन सा digit बढ़ा है 181 और 188 अब इसके once में one है इसके eight है तो eight greater हुआ इसके तरफ आप sign लगाओगे यहाँ पे 120 है 129 तो इसमें nine once की value पे nine है तो nine हुआ आपका digit बढ़ा तो उस पे आप sign लगाओगे 137, 134 में से 137 की तरफ आप greater than का sign लगाओगे 123 और 125 कौन सा नमबर बढ़ा है आपका 125 की तरफ आप sign लगाओगे अब mixed practice है इसमें one stance आप mixed practice में आप करोंगे 17 और 170 कौन सा नमबर बढ़ा है 170 तो 170 की तरफ 195 और 95 इसमें से कौन सा नमबर बढ़ा है 195 58 और 101 में से कौन सा नमबर बढ़ा है 101 158 और 105 में से कौन सा नमबर बढ़ा है 158 187 और 188 में से 188 141 141 दोनों बराबर है तो दोनों पे कौन सा sign लगेगा equal का ओके रिंग ता greatest number इन में जो सबसे बढ़ा नमबर उस पे रिंग करेंगे 125 और 189 और 150 तो सबसे बढ़ा नमबर कौन सा है 189 तो आप इस पे circle करोगे इसमें 39 64 और 184 तो 184 पे आप circle करोगे 138 131 और 135 तो 138 सबसे बढ़ा नमबर है इस पे आप circle करोगे next question रिंग ता smallest number इन में से जो smallest number है उस पे circle करना है 120 102 और 29 तो 29 पे आप circle करोगे 121, 111 और 131 तो 111 पे आप circle करेंगे 184, 108 और 180 तो 108 पे आप circle करोगे ओके अब next page पे आप आजाईए next है exercise 1D इसमें क्या करना है arrange the following number in increasing order increasing order का मतलब होता है पहले छोटा फिर उससे बढ़ा फिर उससे बढ़ा छोटे से बढ़े की तरफ लिखना तो अब यह number दिये में इनमें सबसे चोटा number काँ सा है 21 उसके बाद 136 फिर 158 तो increasing order में हम इसको लिखेंगे उसके बाद 163, 47, 80 तो इसमें सबसे चोटा नमबर है 47 फिर उससे बढ़ा है 80 और फिर उससे बढ़ा है 163 तो इसको आप increasing order में लिखेंगे उसके बाद 101, 126, 162 तो सबसे बहले लिखोंगे 101 फिर 126 और 162 increasing order में ओके उसके बाद 138, 134, 131 तो सबसे बहले आप लिखोंगे 131, 134 और 138 ओके next question arrange the following number in decreasing order decreasing का मतलब होता है बड़े से चोटे की तरफ तो इसमें सबसे पहले आपको सबसे बड़ा नमबर लिखना है 75, 181, 165 तो सबसे बड़ा नमबर क्या हुआ हुआ आपका 181, 75 और 65 इस तरह से आप इसको decreasing order में लिखेंगे उसके बाद B पार्ट है 115, 51 और 152 तो इसको आप लिखोगे 150, 115 और 51 उसके बाद next है आपका 128, 120 और 102 तो आप लिखोगे 128, 120 और 102 उसके बाद next आपका है 142, 145 और 149 तो इसको आप खुद लिखोगे एक मैं ने चोड़ा आप खुद लिखोगे इस पे सबसे पहले क्या लिखोगे 149, 145 and 142 ओके यह आप लास्ट खुद लिखोगे इसके बाद यह आपका homework है page number 19 पे यह देखिए put as many dots as number in boxes जितने number लिखे है उतने box के अंदर dots हैं यह ओके 1 में 1 है, 2 में 2, 3 में अब इस तरह से यह 4 number लिखे है तो आप इसमें 4 dots टालोगे, इसमें 5 है, इसमें आप 5 dots लगाओगे इसमें 6 है, इसमें 6 dots लगाएंगे आप इसमें 7 है, इसमें आप 7 dots लगाएंगे इसमें 8 है, इसमें आप 8 dots लगाएंगे इसमें 9 है, इसमें आप 9 dots लगाएंगे और इसमें 10 है तो आप 10 dots लगाएंगे, उसके बादे 9 color the box that have dots in pair, इनके जो pair हैं, उनमें आपको dots में 9 color the box, जो उपर ये box दिये हैं, जिनमें pair में हैं, उनमें आप color करोगे, जैसे कि 2, 4, 6, 8 और 10, इनमें dots में आप क्या करोगे, color करोगे, क्योंकि क्या है ये even numbers, जो number pair में होते हैं, जो कि 2 के table से divide होते हैं, जैसे 2, 4, फिर आप यहां लिखोगे 6, 8, 10, और ये जो उपर box है, उनमें आप जो है, जैसे 2 में, 4 वाली dots में, 6 में, 8 में और 10 में आप color करोगे, तो ये होगे आपके even number, even number are those number that can be put in pair, जो कि pair में होते हैं, और odd number कौन से होते हैं, जो pair में नहीं होते हैं, जैसे कि 1, 3, 5, 7, 9, ये होगे, आप करेंगे, cannot be put into pair, ये pairs में नहीं होते हैं, तो इनको बोलते हैं, odd number, odd number are those number that cannot be put in pair, जो number pair में नहीं होते हैं, उसको बोलते हैं, odd number, और जो number pairs में होते हैं, उनको बोलते हैं, even number, तो यह आपका homework है, आपको यह dots बनानी है और जो even number वाली dots है उनमें आपको color करना है ओके, thank you, bye students